नमस्कार, welcome to made in Assam YouTube channel. आज हम बात करेंगे drill machine के पार्ट्स के बारे में, मतलब stand drill या benchdrill machine के पार्ट्स के बारे में। तो बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो हम नीचे से स्टार्ट करेंगे। यह है इस मशीन का बेस प्लेट और ये कास्ट आयरन से बना हुआ है। क्यों बना हुआ है? क्योंकि कास्ट आयरन में डैम्पिंग प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा रहता है। आप इसमें बहुत ज़्यादा वज़न डाल सकते हो, उसको कुछ नहीं होगा, ठीक है। और इसको कास्टिंग करने के लिए आसान रहता है, तो इसीलिए कास्ट आयरन ज़्यादातर मशीन में आप कास्ट आयरन का ही बेस देखोगे, ठीक है। तो यह है कास्ट आयरन का बेस और यहाँ पर एक हाउसिंग है और उस पर इसका पिलर, जहाँ पर पूरा drill machine खड़ा होगा, या उस, उस उसको पिलर कहते हैं, ठीक है, या आप इसको स्टैंड भी कह सकते हैं, इसीलिए इसका नाम stand drill होता है। अगर आप ऐसा ही एक छोटा वर्जन है, वो है मेरे पास इंको का, तो उसको आप बेंच पर रख सकते हैं, तो इसीलिए उसको benchdrill बोलते हैं, ठीक है। ओके, तो ये पिलर हो गया और यहाँ पर थ्रेड है, ठीक है, उस पर पिलर को लगाया गया है और सपोर्ट के लिए इस हाउसिंग पर आप यहाँ देख सकते हैं थ्रेड किया गया है, उस पर एक नट लगाया हुआ है, ठीक है। और यह है बेस, सॉरी, इसको है, इसको बोलते हैं वर्किंग टेबल, जहाँ पर आप वर्क पीस रख के उस पर ऑपरेशन कर सकते हैं, मतलब ड्रिलिंग कर सकते हैं, रिमेरिंग कर सकते हैं, थ्रेडिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यह है वर्किंग टेबल, ठीक है। और यहाँ पर यह है वर्किंग टेबल का लीवर, ठीक है। तो इस लीवर की सहायता से आप इस टेबल को, मतलब इसको जब आप ढीला करेंगे तो ये टेबल ऊपर नीचे दाएं बाएं होगा और इसको टाइट करके आप लॉक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ दिया हुआ है, ये एक प्लेट था तो इसको मैंने मॉडिफाई कर लिया। तो यहाँ पर आप टूल रख सकते हैं, मतलब आप ड्रिल बिट भी रख सकते हैं या ऑयल कैन भी रख सकते हैं। इसको आप आ, टूल पे प्लेट भी बोल सकते हैं, इसका एग्जैक्ट नाम मुझे भी नहीं पता। उसके बाद यह है drill machine का बॉडी, यह है इसका मोटर, यह है मोटर सपोर्ट करने के लिए एक प्लेट। यहाँ पर आपको भी पुली मिलेगा और यहाँ पर भी आपको एक भी पुली मिलेगा। यह है मशीन का स्पिंडल ठीक है। तो इसको कहते हैं वी बेल्ट, और ये इसीलिए लगाया जाता है ताकि स्पीड को आप कंट्रोल कर सकते हैं। और ये बेल्ट का टेंशन एडजस्टिंग स्क्रू है, इसको लूज या टाइट करके, मतलब इसको आप लूज करके इस प्लेट को आप आगे जब पुश करेंगे तब तो ये बेल्ट टाइट होगा, ठीक है। और ये स्पीड एडजस्टमेंट के लिए होता है। ये आप देखिए, ये है सबसे लो स्पीड, और लो स्पीड में टॉर्क ज़्यादा होता है, ठीक है। लो स्पीड कहाँ पर यूज़ होता है? जब आप किसी हार्ड मेटल को आ, काट रहे हो या उस पर ड्रिलिंग कर रहे हो तो आपको लो स्पीड की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पर आरपीएम का एक चार्ट होना चाहिए था, लेकिन कंपनी ने दिया नहीं, तो इसीलिए आप समझ लीजिए ये इसका लो आरपीएम है, ठीक है। आप जितना इसका स्टेप आप होगा उससे इसका स्पीड बढ़ेगा, और स्पीड ज़्यादा कहाँ चाहिए? जब आप सॉफ्ट मेटल पर ड्रिल कर रहे हो, ठीक है। और इसका बेल्ट को चेंज करने के लिए, चेंज करने से स्पीड कम ज़्यादा कैसे होता है, आप एक बात ध्यान रखो। यह है इसका छोटा पार्ट, यह है इसका बड़ा पार्ट, ठीक है। अगर ये एक मिनट में, उदाहरण के लिए आप मान लीजिए, अगर ये एक मिनट में दस बार घूमेगा तो ये इससे ज़्यादा कम बार घूमेगा, क्योंकि ये इसके साइज से ये बड़ा है, तो इस इसकी वजह से इसका स्पीड कम हो गया, ठीक है। मतलब इस स्पिंडल का स्पीड कम हो जाएगा। अगर इस बेल्ट को यहाँ पर हम लगाएंगे और इसको यहाँ पर, तो अगर ये एक मिनट में पाँच बार घूमेगा तो ये दस बार घूमेगा, क्योंकि इसका साइज छोटा है, ठीक है। तो यही इसका मतलब कंसेप्ट है, तो ऐसे ही ये काम करता है, ठीक है। और यह है बेल्ट गार्ड, इसको कहते हैं हम, मतलब इसका नाम है फीड हैंडल, क्योंकि इससे, इसकी सहायता से आप फीड दे सकते हैं। फीड का मतलब क्या, जब ड्रिल बिट वर्क पीस पर लग के एक राउंड घूम के जितना कटाई करेगा, जितना काटेगा, उसको एक फीड बोलते हैं, इसीलिए इसको फीड हैंडल भी बोलते हैं, ठीक है। ये है फीड गेज, ठीक है। अगर आप किसी वर्क पीस पर ब्लाइंड होल करना चाहते हो, आपका वहाँ पर ऑपरेशन है ब्लाइंड होल करना, मतलब वर्क पीस को आर पार नहीं करना, होल करके, ठीक है। तो उसके लिए आपको पता होना चाहिए आप कितना काटेंगे, मतलब होल कितना डेप्थ का होगा। मतलब आप समझ लीजिए आपको टेन टेन सेंटीमीटर का होल करना है। तो ये आप यहाँ पर नट को आप यहाँ पर टाइट करके उसको सेटिंग कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर इंच का दिया हुआ है तो आप इंच पे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको हिसाब अनुसार ये सेटिंग कर लेना है। ये नट जहाँ यहाँ तक अगर आपने रख दिया तो ये फीट उतना ही जाएगा, उससे आगे नहीं बढ़ेगा, ठीक है। और ये जो फीट हैंडल है, यहाँ पर एक पिनियन रहता है, तो फोटो में आप देख रहे होंगे, तो यहाँ पर एक पिनियन होता है और इस स्पिंडल पर एक रैक जुड़ा हुआ होता है। तो पिनियन और रैक के सहायता से ये ऊपर नीचे मूव हो रहा है, ठीक है। और इसको बोलते हैं स्लीव, इसको बोलते हैं सॉकेट या आर्बर भी बोलते हैं, और इसको बोलते हैं ड्रिल चाक, ठीक है। और इसके साथ आता है ड्रिल की, ओके। तो ड्रिल की के सहायता से ड्रिल चाक को या ड्रिल चाक की जॉ को टाइट या लूज कर सकते हैं। और ये है एक लीवर जो इसकी सहायता से आप मशीन की बॉडी को बॉडी को दाएं या बाएं, ऊपर या नीचे कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको आप ऐसे, ये बहुत टाइट है अभी, इसको टाइट या लूज कर लूज करके आप इसको घुमा सकते हैं और टाइट करके इसको लॉक कर सकते हैं। और ये है स्विच, ठीक है। इसकी सहायता से आप मशीन को ऑन ऑफ कर सकते हैं। और ये तो आप जानते ही हैं, इसको बोलते हैं कॉर्ड या वायर। और आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, अगर इन्फॉर्मेटिव लगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक वीडियो पहुँच जाए। और वीडियो को शेयर शेयर करना मत भूलिएगा। और आज के लिए इतना ही। वीडियो को कंप्लीट देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।